गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं अभिषेक राय आप सभी का स्वागत आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में करता हूं, जहां आप सभी UPTT, CTT, KVS, NVS, D triple S B video और शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी करते हैं। दोस्तों, आज मैं सारे प्रमुख अखबारों से क्या है खास, क्या खास खबरें हैं, सारे को समाहित करके आया हूं विथ ऑथेंटिकेटेड प्रूफ सोर्सेज। मैं यहाँ पर टैग किया हूँ जितने अखबारों को, उन अखबारों के नाम भी आप लोगों को दिख जाएंगे, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो कि कहाँ से ये सब न्यूज़ अपडेट आती है। आप खुद इसकी छानबीन कर सकते हैं, आप खुद इसके ऑथेंटिकेशन को जांच सकते हैं। आज प्रमुख जो न्यूज़ हम लोग देखेंगे वो पहली न्यूज़ ये है कि UPTET से लेकर पीसीएस तक के सवालों के घेरे में, ये सारे एग्ज़ाम्स जो ये UPTET से पीसीएस तक सारे एग्ज़ाम हैं, सब सवालों के घेरे में हैं सरकार के। और नेक्स्ट न्यूज़ देखेंगे, सीटेट 2018 में इतना नंबर चाहिए पास होने के लिए, और अब चार साल में मिलेंगे शिक्षक बनने की डिग्रियां। इन तीनों एग्ज़ाम न्यूज़ पे फोकस करेंगे और पूरी न्यूज़ देखिएगा आप लोग और शेयर करना मत भूलिएगा। जो लोग इस चैनल पर हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि मेरी मॉर्निंग की जो न्यूज़ अपडेट आती है आप लोगों को उसका नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहे। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये देखिए, अमर उजाला का एक आता है युवा यूथ करके नाम से, प्रयागराज यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, यानी कि ये इलाहाबाद का न्यूज़ है। ये ऑथेंटिकेशन के लिए मैंने यहाँ पे इसको टैग किया हुआ है। और यहाँ देखिए टीटी से लेके पीसीएस तक के सवालों घेरे में है, इसको पहले हम लोग फोकस करते हैं। आइए आगे चलते हैं, तो इसकी पूरी डिटेल न्यूज़ देखते हैं। टीटी से लेकर पीसीएस तक सवालों के घेरे में आपत्तियों के निस्तारण के बाद भी बना रहता है विवाद। विशेषज्ञों की योग्यता को लेकर उठने लगे हैं सवाल। ये तो सबसे कॉमन सी बात है, हर साल पेपर इनका सेट होता है, लेकिन इतने प्रश्न गलत होते हैं तो क्या होगा, विशेषज्ञों की योग्यता पर सवाल ही उठेंगे। चलिए थोड़ा डिटेल इसके बारे में देख लेते हैं। शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टीटी से लेकर पीसीएस तक सभी परीक्षाएं सवालों के घेरे में हैं। परीक्षाओं में लगातार गलत सवाल पूछे जा रहे हैं और विशेषज्ञों की योग्यता पर सवाल उठ रहे हैं। गंभीर बात यह है कि आपत्तियों के निस्तारण के बाद भी विवाद नहीं थम रहे हैं और मामले कोर्ट तक जा रहे हैं। नतीजा कि ज़्यादातर परीक्षाओं के परिणाम समय से घोषित नहीं हो पा रहे हैं। टीटी की उत्तर कुंजी पर चार हज़ार से अधिक आपत्तियां आई हैं। परीक्षा में आए बारह से चौदह प्रश्नों पर आपत्तियां उठाई गई हैं। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की ओर से उनतीस नवंबर तक आपत्तियों का निस्तारण किया जाना है और तीस नवंबर को संशोधित उत्तर कुंजी जारी होगी। याद रखिएगा तीस नवंबर डेट है और हमारे चैनल पर बने रहिएगा ताकि सबसे पहले और सबसे ऑथेंटिकेटेड आपको उत्तर कुंजी की मिल पाए। नेक्स्ट है, सूत्रों का कहना है कि चार से पाँच गलत सवाल हटाए जा सकते हैं। ऐसे में बाकी गलत सवालों पर आई आपत्तियों से को लेकर अभ्यर्थी कोर्ट में याचिका दाखिल कर सकते हैं। बात करें पीसीएस दो हज़ार सोलह की मुख्य परीक्षा के परिणाम दो साल बाद इसलिए जारी किया गया है क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल गलत सवालों का एक सेकेंड। तो ये पीसीएस के बारे में बात हो गई और पीसीएस 2018 के प्रारंभिक परीक्षा को उत्तर कुंजी के जारी होने के पहले ही परीक्षा वाले दिन ही अभ्यर्थियों ने कई सवालों को गलत उठाने का दावा किया है। तो ये भी तो सवालों के घेरे में चल रही आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सत्रह के प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित करने वाला है ये आयोग, और परिणाम के साथ अंतिम अंतिम जो उत्तर कुंजी है वो भी आ जाएगी। लेकिन इतने ढेर सारे परीक्षाओं पे सवाल उठ रहे हैं तो ये एक सोचनीय विषय है जो आयोग को, सरकार को सोचना चाहिए। और ये यहाँ पे कुछ है कि रोजगार के सवाल पर बनी आंदोलन की रणनीति, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या है। अन्य छात्रों में ने भर्तियों पर लगी रोक हटाने, रिक्त पदों पर भर्तियों शुरू करने के लिए प्रारंभिक शिक्षक भर्ती से एकेडमिक मेरिट को हटाने के लिए समेत कई मुद्दों पर उठाए सवाल हैं। ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके लिए बन सकती है, आप देख लीजिएगा इसको। चलिए आगे चलते हैं। बाकी इसकी पूरी डिटेल पीडीएफ मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन से लिंक से व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं और यहाँ पे सारी फ्री में पीडीएफ पा सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ की बात करते हैं। अब चार साल में मिलेंगे शिक्षक बनने की डिग्री। क्या है, एनसीटीई ने डिग्री कोर्स चलाने का फैसला किया। सत्र 2019-20 से लागू होगी व्यवस्था, मतलब ये अभी अगले सत्र से शुरू हो जाएगी। और हर विषय के होंगे विशेषज्ञ शिक्षक, यहाँ पे ये डिटेल न्यूज़ है। इसके बाद है इंटरमीडिएट में पचास फीसदी मार्क्स पाने वाले दाखिले ले सकते हैं। तो मतलब ये हो जाएगी आपकी ट्वेल्थ के बाद से चार साल आपकी ये डिग्री कोर्स रहेगी, मतलब फ़ायदा हो जाएगा एक साल का, क्योंकि आप अभी जो फ़िलहाल डिग्री कोर्स ऑप्ट करते हैं वो कम से कम ग्रेजुएशन या पीजी भी करते हैं, मिनिमम ग्रेजुएशन पे करते हैं तो ट्वेल्व प्लस थ्री तो आप रहते हैं, उसके बाद दो साल और अपना इसमें लगाते हैं। और ये हो जाएगा ट्वेल्व प्लस फोर, यानी कि एक साल तो बचा है ना, बचा यहाँ पे बारह और उसके बाद तीन और दो, ये तीन दो पाँच साल आपका जाता है, यहाँ बारह के बाद चार ही साल जाएगा। तो ये इम्पोर्टेंट है। और एनसीटीई ने टीचिंग एजुकेशन में बदलाव किया है। अब दो वर्षीय डिप्लोमा के बजाय चार वर्षीय डिग्री कोर्स होगा। अब डिप्लोमा कोर्स हटा के चार साल का डिग्री कोर्स हो जाएगा, तो ये बहुत अच्छी बात है। और नई व्यवस्था शैक्षिक सत्र 2019-20 से लागू होगी। मान्यता का आवेदन फॉर्म 30 से 31 दिसंबर के बीच में भरा जा सकता है। इसका ब्यौरा सभी केंद्रीय राज्य विश्वविद्यालयों को भेजा, भेज दिया जाएगा। और बाकी डिटेल आप W W dot N C T E dot India dot O R G पे सारी डिटेल्ड एनालिसिस कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, क्योंकि आप 9 दिसंबर अगर एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं सी टी टी 2018 के, तो ये न्यूज़ आपके दिमाग में होनी चाहिए कि सी टी टी परीक्षा का पैटर्न, सिलेबस पास होने के लिए लाने होंगे इतने अंक, क्या है ये पूरी डिटेल मैं बता देता हूँ। वैसे सी टी टी का परीक्षा का पैटर्न और सिलेबस तो मैंने पूरी वीडियो में एनालिसिस कर दिया है, और किस एरिया से कितने अंक पूछे जाते हैं, उसकी ईवीएस की पूरी पीडीएफ दस सालों के पेपर्स के सॉल्यूशन के साथ मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया। प्लेलिस्ट में जाके ईवीएस के पर्यावरण में सीटेट में देख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कि पास होने के लिए कितने लंग लाना अनिवार्य है। तो यहाँ देखिए, ये एनडीटीवी खबर डेस्कटॉप से मैंने ये उठाया है ये, और इसमें है क्या, सीटेट परीक्षा नौ दिसंबर को आयोजित की जाएगी। सीटेट परीक्षा देश भर में बानवे शहरों में होगी और परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड बाईस नवंबर को जारी कर दिए गए हैं। आप सभी को पता है, आप सभी ने अगर नहीं डाउनलोड किया तो एडमिट कार्ड डाउनलोड ज़रूर कर लें सरकारी रिजल्ट से। और ये आपकी वेबसाइट है सीटेट की, यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने एडमिट कार्ड। तो बात कर रहे थे हम लोग कि सीटेट परीक्षा में पास होने के लिए लाने होंगे कितने नंबर, तो ये देख लीजिए, सीटेट परीक्षा में पास होने के लिए उम्मीदवारों को साठ प्रतिशत अंक लाने होंगे, यानी डेढ़ सौ नंबर का पेपर है, डेढ़ सौ का साठ परसेंट, यानी ये ऐसे ही निकालते हैं ना, डेढ़ सौ का साठ परसेंट, ये दो जीरो से एक जीरो और एक जीरो ये कैंसिल, पंद्रह छक्का नब्बे, तो नब्बे नंबर आपको लाने हैं। कितने नंबर? नब्बे नंबर। और बता दें कि S S C, S T, O B C दिव्यांग उम्मीदवारों को पाँच अंकों की छूट प्रदान की जाएगी, यानी कि उनको पचासी नंबर पे क्वालिफाई करना है। जनरल की बात करूँ तो वो लोग नाइन्टी पे रहेंगे, उनको क्वालिफाई नंबर नाइन्टी चाहिए, ठीक है। बाकी अन कैटेगरी को एट्टी फाइव, तो बहुत अच्छी बात है। सो, ये डिटेल न्यूज़ थी, आप लोगों को पहुंचानी थी, और इस न्यूज़ पे सबसे ज़्यादा फोकस करिएगा कि नब्बे नंबर जनरल को चाहिए और पचासी नंबर अन कैटेगरी वालों को चाहिए, तो उस हिसाब से अपनी प्रैक्टिस करेंगे, उस हिसाब से अपनी मेहनत करेंगे ताकि वो सफल हो जाएं। और जो अगर जो मित्र UPTET में थोड़ी सी भी उनको आशा नहीं है कि पास हो पाएंगे तो सीटेट पर फोकस करें। हमने सीटेट की पूरी तैयारी के लिए पूरी मॉक टेस्ट से लेकर सारी चीज़ें उपलब्ध कराई हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी और अपने यूट्यूब चैनल पे भी। तो उस तैयारी को लेकर अपनी अचूक तैयारी करें एग्ज़ाम नौ दिसंबर एग्ज़ाम के लिए, और कोई भी इस बार चूक ना हो पाए, इसलिए हमसे जुड़कर अपनी तैयारी को कंप्लीट करें। So this was the video friends, और मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा ताकि लोगों को ये जानकारी मिल सके और वो हमारे चैनल पर जुड़कर अपनी तैयारी को सुदृढ़ और सुकुशल रूप से इसको सफल बना सकें। So thank you so much for watching, और ऐसी डिटेल न्यूज़ के लिए बने रहिए हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और हम लोग डिटेल एनालिसिस, डिटेल पढ़ाई अपनी शिक्षक भर्ती प्रक्रिया की स्टार्ट करते हैं। Thank you so much.